Hello friends, welcome back to my channel, this is Wasi. चलिए देखते हैं कल मार्केट कहाँ कर सकता है, कौन सा Stocks आप ट्रेड कर सकते हैं, उसके पीछे का लॉजिक है। एक पॉइंट आप लोगों को याद होगा, हम लोगों ने वीकली एनालिसिस में डिस्कशन किए थे, मंडे हो गया या ट्यूसडे हो गया मार्केट थोड़ा सा गिर सकता है, उसके बाद टुवर्ड्स द वीकेंड मार्केट थोड़ा सा रिवर्स कर सकता है। ये हम लोग का प्लानिंग था, एक डोजी टाइप या फिर एक हैमर टाइप कैंडल बना सकता है, इसके ऊपर हम लोग का प्लानिंग था। मार्केट गैप डाउन खुला, सेल ऑफ आया, उसके बाद अभी साइड में जाके थोड़ा सा रिवर्सल आना शुरू कर दिया है। कल भी हम लोगों ने एक पॉइंट डिस्कशन किया था, 33,000 के आसपास अगर प्राइस एक्शन बना के ब्रेकआउट देता है तो 32,400 से लेकर 34,500 ये हम लोग का एक स्ट्रैंगल पोजीशन क्रिएट होना चाहिए। आज अगर हम लोग देखेंगे मार्केट में पहले 33,000 के आसपास गया, उसके बाद नीचे की तरफ आ गया, यहाँ पे प्राइस एक्शन बनाया, मार्केट मूव किया थर्टी थर्टी थ्री थाउजेंड जहाँ से ये रेजिस्टेंस था, यहाँ पे थोड़ा सा दो कैंडल पॉज लिया, उसके बाद ब्रेकआउट दिया, तो समय अराउंड थर्टी थ्री थाउजेंड के ऊपर ही क्लोजिंग दे चुका है। अभी अगर हम लोग डिस्कशन करेंगे तो 32,200 से लेकर 34,500 नो डाउट बहुत बड़ा वाइड रेंज है, इसके अंदर एक्सपायरी चांसेस से होने वाला है। लेकिन एक पॉइंट ध्यान में रखो, जस्ट इमेजिन करें 34,500 का अभी आपने कॉल शॉर्ट किया। मैं जनरली प्लान क्या करता हूँ, कभी भी राउंड लेवल पे मैं शॉर्ट नहीं करता। जनरली क्या होता है, ये राउंड लेवल थोड़ा सा अंदर जाकर फिर रिवर्स आता है, तो 34,600 या फिर 34,000 अगर प्लान करना होगा शॉर्ट करने के लिए, इधर 34,100 या 200 इस तरीके से प्लान करता हूँ अगर वाइडर रेंज प्लान करना है। अभी अगर हम लोग देखेंगे जितने लोग यहाँ पे शॉर्ट कर रहे होंगे, राइट, दो पॉसिबिलिटी है, उन लोग 25% क्वांटिटी अपना छोड़ेंगे और सोचेंगे मार्केट ऊपर की तरफ जाएगा तो यहाँ से पोजीशन रोल ओवर करते जाएंगे। जनरली मैं कैसे प्लान करता हूँ, मैं पूरा क्वांटिटी पहले ही छोड़ देता हूँ दोनों साइड शॉर्ट करने के बाद। अगर मार्केट यहाँ से ऊपर की तरफ मूव कर रहा है एंड हमारे पास टाइम कम है, दो दिन है, तो कौन से टाइम में हो रहा है, क्या कल फर्स्ट हाफ में यहाँ तक पहुँच जा रहा है या फिर लास्ट आवर में पहुँच रहा है। अगर लास्ट आवर में पहुँच रहा है, यहाँ तक ये मूव करेगा, इसके अंदर भी कुछ प्रीमियम है, तो ये नेट टू नेट में मैं इसको निकाल देता हूँ या फिर थोड़ा बहुत लॉसेस में निकाल देता हूँ। ये मेरा बहुत आउट ऑफ द मनी हो जाता है, ये मुझे इजीली पैसा दे देता है। अगर यहाँ पे प्राइस एक्शन बना के और ऊपर जा रहा है तो थोड़ा सा 50-60 पॉइंट जितना ये लॉसेस हुआ है उतना ईजिली रिकवर हो सकता है। लेकिन अगर मैं कंप्लीटली एडजस्टमेंट का प्लान करूंगा, सी होल्ड करके रखूंगा एंड पी ऊपर की तरफ रोल ओवर करते जाऊंगा, that means हमको नहीं पता है कि नहीं 34,500 में रुकेगा या 36,000 में रुकेगा या 35,000 में रुकेगा। तो इसके लिए क्या होता है, हमारा दूसरा लेग कभी भी हमको पता नहीं चलता है कि नहीं पहला लेग कितना पॉइंट ये जा सकता है। कुछ लोग ये बोल सकते हैं कि नहीं मार्केट का क्या कर सकता है, ये जाके टच करके फिर रिवर्स आ सकता है। अगर ये टच करके रिवर्स आया, हमारे पास दो दिन है, अगर रिवर्सल आता है इसके नीचे हमारा पी है, इट्स मोर सेफ, ये बहुत ज़्यादा सेफ है। अगर पकड़ लीजिए फिर से 50% आ जाता है जहां से पोजीशन मैंने क्रिएट किया था, मैं फिर से सी ऐड कर सकता हूँ। इन दैट मैनर हम लोगों का कुछ ना कुछ प्रॉफिट मिल जाएगा without having any much risk. लेकिन अगर मैं एक पोजीशन होल्ड करके रखूंगा, पी को रोल ओवर करते जाऊंगा, एडजस्ट करते जाऊंगा कि नहीं हाँ ये जहां से भी जाएगा रिवर्स करेगा, तो एक दिन अगर ट्रैवल कर गया हज़ार पंद्रह सौ पॉइंट और इसको मैं रोल ओवर, ये फिर मैनेज नहीं होते पोजीशन, बहुत टाइम प्रॉफिटेबल हो जाता है, लेकिन वो एक दिन मेरे लिए बहुत ज़्यादा कॉस्टिंग हो जाता है, क्योंकि ये सारे मैं ऑलरेडी ट्राई कर चुका हूँ। तो इस तरीके से मैं प्लान करता हूँ। तो कल हम लोग डिस्कशन किए थे ये ट्रायंगल के अंदर मार्केट क्लोज हो सकता है 32,400 के अंदर, थोड़ा सा आज और नेगेटिव गया फर्स्ट हाफ के अंदर, फिर प्राइस एक्शन बना के यहाँ पे ऊपर की तरफ क्लोज दिया है। तो अभी मेरे लिए ये रेंज है, अभी बहुत बड़ा पोजीशन में प्लान नहीं करने वाला हूँ। हो सकता है कल अगर वेडनेसडे के दिन अगर क्लोजिंग दे देता है कहीं पे समय अराउंड इसी लेवल के आसपास या फिर इस लेवल के आसपास कहीं पे क्लोज देता है 34,250 या 32,500 इसी लेवल के आसपास अगर कहीं पे क्लोज देता है, फिर हम लोग थर्सडे के दिन ऑप्शन बाइंग कर सकते हैं, दैट टू डायरेक्शनल बेसिस में प्लान कर सकते हैं। ये दो पोजीशन में क्लोज होना चाहिए। अगर ये मार्केट ऊपर की तरफ गया और क्लोजिंग दे दिया 33,750, तो इससे क्या होगा 34,000, 34,500 ये राउंड लेवल आ जाएंगे, तो बहुत बड़ा मोमेंटम हम लोग और एक्सपेक्ट नहीं कर सकते, नीचे की तरफ सपोर्ट इमीडिएट मिल जाएगा। इट हैज़ टू क्लोज कि नहीं जहां से ये गैप डाउन हुआ था या फिर जहां से स्विंग बनाया है उसी के आसपास अगर कहीं क्लोज दे तो फिर हम लोग थर्सडे के दिन प्लान कर सकते हैं। कल थोड़ा ऑप्शन सेलर के लिए डे हो सकता है, तो मैं आपको सजेस्ट नहीं करूंगा बड़ा पोजीशन कुछ प्लान करो। ऑलरेडी अगर आपके पास कुछ पोजीशन है तो फिर आप उसको एडजस्टमेंट या फिर स्टॉप लॉस इसके हिसाब से प्लान कर सकते हो। चलिए भी हम लोग निफ्टी देख लेते हैं। कल भी हम लोगों ने डिस्कशन किया था 15,900 के ऊपर एक मोमेंटम आ सकता है, प्राइस वहां पे हिट किया, रेजिस्टेंस बना, उसके बाद सेकेंड टाइम में फिर से यहाँ पे दो कैंडल, दो it's not a red candle, लेकिन आपको एक इन्वर्टेड हैमर, फिर यहाँ पे पंद्रह थर्टी मिनट वेट किया, फिर ब्रेकआउट दिया। इस, इस तरीके का मोमेंटम थोड़ा सा मैं ज़्यादा प्रीफर करता हूँ। दैट मीन्स 15,800 के नीचे एक सपोर्ट है, 15,700 के नीचे एक सपोर्ट है। अब ये रेजिस्टेंस ब्रेकआउट दे चुका है। दो कंडीशन हो सकता है, 15,950 के आसपास ये आने के बाद अगर कोई पॉजिटिव कैंडल यहाँ पे बनाता है फिर हम लोग इसको बाई कर सकते हैं, या फिर 16,050 के ऊपर अगर क्रॉस करता है तब हम लोग बाई कर सकते हैं। टारगेट क्या होना चाहिए, 16,150 से लेकर 200 के आसपास हम लोग का टारगेट होना चाहिए, यहाँ तक मार्केट जा सकता है। अगर हम लोग देखेंगे निफ्टी एक रेंज के अंदर था, अगर यहाँ से ब्रेकआउट देता है तो ऑटोमेटिकली यहाँ से जितना स्पेस है उतना अपसाइड भी मूव कर सकता है। तो एक अपसाइड मोमेंटम अभी पेंडिंग दिख रहा है 16,200। और इस तरीके का एनालिसिस हम लोगों ने ऑलरेडी किया था कि नहीं मंडे के दिन मार्केट थोड़ा गिर सकता है, उसके बाद एक दो दिन के बाद थोड़ा सा toward the week market recover करने के लिए कोशिश कर सकता है, क्योंकि थोड़ा ऑब्वियस हो जाएगा, सब लोग यहाँ पे कॉल शॉर्ट करके बैठे होंगे। देखिए एक पॉइंट ध्यान में रखो, जब मार्केट बहुत ज़्यादा ऑब्वियस हो जाता है, ऑब्वियस इन द सेंस आपको दिखने लगता है कि नहीं हाँ यहाँ पे बहुत सारे लोग 16,500, क्योंकि मंडे के दिन अगर मार्केट गिरता है तो पी बहुत ज़्यादा हो जाता है एंड 16,500, 400, 16,300 ये सारे के प्रीमियम बहुत ज़्यादा होते हैं। बहुत सारे लोग 50 60 या 100 रुपये, मैं निफ्टी में ट्रेड नहीं करता हूँ, लेकिन एज ए रेफरेंस अगर हंड्रेड रुपये भी मिला होगा उन लोग होल्ड करके रखेंगे टिल वेडनेसडे। फिर इससे क्या होगा, ये सारे पोजीशन जो होल्ड करके रखे हैं उनका कुछ एक्टिविटी नहीं हो रहा है, इन लोग फर्दर और एडिशनल सेल में इंटरेस्टेड नहीं है, उन लोग बस अपना पोजीशन होल्ड करके रखे हैं। दो दे आर ए बेरिश, क्योंकि कॉल शॉर्ट किए हैं तो उन लोग बेरिश है, लेकिन और पोजीशन ऐड नहीं हो पा रहा है। दैट मीन्स ऐड नहीं हो रहे तो और सेलर नहीं आ रहे। तब क्या होता है, जब मार्केट थोड़ा सा बायर ऐड होना स्टार्ट होते हैं, ये सारे पोजीशन धीरे धीरे स्क्वायर अप होना स्टार्ट होता है, फिर शॉर्ट कवरिंग बिल्ड होना स्टार्ट हो जाता है। तो मार्केट जब आपको पूरा ऑब्वियस दिखता है कि नहीं मार्केट हाँ और गिर सकता है, वहां से रिवर्सल का पॉइंट ढूंढना स्टार्ट कर देना चाहिए। इसलिए मैं बोल रहा हूँ last week completely sell off आया। मंडे के दिन अगर मार्केट और सेल ऑफ आता है तो नियर टू मतलब वीकली क्लोजिंग के आसपास कहीं ना कहीं रिवर्सल प्लान कर सकते हैं। तो यहाँ पे अभी रिवर्सल का प्लान हो सकता है। आई होप ये प्राइस पॉइंट आप लोग को समझ में आ रहा होगा। अभी हम लोग थोड़ा सा बाइंग के लिए सोचेंगे, अनटिल अनलेस 15,800 के आसपास कहीं क्लोजिंग इस लेवल पे ना कर दे तब तक हम लोग सेल नहीं करेंगे। स्मॉलर प्राइस सेक्शन के ऊपर एक अच्छा ब्रेकआउट दे चुका है, 15,900 के नीचे कहीं पे क्लोज देता है तभी हम लोग थर्सडे के दिन सेलिंग के लिए प्लान करेंगे। अदरवाइज 16,200 के आसपास हम लोग का टारगेट होना चाहिए। बहुत सारे लोग पूछ रहे होंगे सर बहुत बड़ा गैप अप गैप डाउन रहा तो क्या करना चाहिए। इन दिस कंडीशन राइट, जब भी बहुत बड़ा गैप अप बहुत बड़ा गैप डाउन खुल रहा है, बेटर क्वांटिटी आप कम कर लीजिए, उसके बाद थोड़ा सा वेट कीजिए, फाइव मिनट के अंदर प्राइस एक्शन क्या बन रहा है। अगर कुछ समझ में नहीं आ रहा है तो बेटर उस दिन ट्रेड मत कीजिए, नेक्स्ट डे हम लोग प्लान करेंगे। क्योंकि आज मार्केट फ्लैट खुला था ऑलमोस्ट, पहले मार्केट 15,900 गया, फिर मार्केट नीचे आ गया। यहाँ पे हम लोग एग्रेसिव सेल करेंगे ये प्लान नहीं था, हम लोग का प्लान था 15,950 या 940 के पास अगर क्रॉस करेगा हम लोग बाई करेंगे। फिर यहाँ पे वेट करने के बाद प्राइस एक्शन बनाया ये पॉइंट पे, हम लोग स्ट्रैंगल क्रिएट कर सकते थे या फिर यहाँ पे बाई क्रिएट कर सकते थे। अभी थोड़ा सा वेट करेंगे किस तरीके से मार्केट मूव कर सकता है। कल के दिन थोड़ा सा वेट एंड वॉच होना चाहिए, फिर थर्सडे के दिन एक डायरेक्शन के लिए हम लोग प्लान कर सकते हैं। चलिए हम लोग अभी स्टॉक देख लेते हैं। पहला स्टॉक है हिंडाल्को। अगर हम लोग यहाँ पे देखेंगे, एक यहाँ पे एम पैटर्न बनते हुए दिख रहा है, बस इसका अभी जो लास्ट स्विंग है उसको ब्रेक करना है। एम पैटर्न तो बन गया है, लेकिन 580 या 85 के आसपास एक स्विंग बना है। अगर ये क्रॉस करता है दैट मीन्स यहाँ पे थोड़ा सा नेगेटिव कंफर्मेशन आ सकता है, थोड़ा सेल ऑफ आ सकता है। टारगेट कहाँ तक होना चाहिए, दिस द प्लेस 540 से लेकर 550, ये प्लेस हम लोगों का टारगेट होना चाहिए, या फिर एटलीस्ट 560 570 भी आ गया तो वेल एंड गुड। तो हिंडाल्को हम लोग 588 के पास, मैं ये पोजिशनल बता रहा हूँ, इंट्राडे के अंदर सेवन एट या टेन रुपीज़ मिल गया मोर देन एनफ। तो 588 या फिर 587 के आसपास हम लोग इसको सेल कर सकते हैं। दो से तीन रुपये स्टॉप लॉस होना चाहिए, वन इस टू टू हम लोग का टारगेट रहेगा। स्टॉक के गेल अगर हम लोग यहाँ पे देखेंगे सिमिलर काइंड ऑफ पैटर्न यहाँ पे बनाए, ब्रेकआउट थोड़ा सा दूर है, मार्केट ऑलरेडी मूव कर चुका था, पॉज किया, नेक्स्ट डे मूव करने का कोशिश किया, लेकिन immediately negative candle, that means यहाँ पे अभी रेजिस्टेंस बन चुका है।
थोड़ा सा हम लोग एग्रेसिव सेल तो नहीं करेंगे, लेकिन 157 के नीचे हम लोग इसको प्लान कर सकते हैं। एक से डेढ़ रुपये का स्टॉप लॉस डाल के वन इस टू मिनिमम हम लोग का ब्रेकआउट लेवल तक हम लोग टारगेट प्लान कर सकते हैं। नेक्स्ट स्टॉक है H D F C M C. ये मेरे पोर्टफोलियो में बहुत टाइम तक है, मैं बस वेट कर रहा हूँ ये ट्रेंड लाइन को किस तरीके से रिएक्ट कर रहा है, क्योंकि धीरे धीरे क्या हो रहा है, सेल सेलिंग तो आ रही है, लेकिन जब तक सेलिंग आता रहेगा तब तक एक ट्रेंड लाइन ये मेंटेन कर रहा है, इसके ऊपर किस तरीके से ट्रेड करेगा। अभी अगर हम लोग देखें स्लो एंड स्टडी यहाँ पे एक डब्ल्यू पैटर्न बनाना शुरू कर दिया है। दो लास्ट टाइम भी इसने बनाया था समवेयर अराउंड इसी लेवल के आसपास कहीं पे एक डब्ल्यू पैटर्न बनाया था, लेकिन फिर उसके बाद सेल ऑफ आ गया, एक अच्छे प्रॉफिट के बाद सेल ऑफ आया। अभी फिर से मैं वेट कर रहा था किस तरीके से अगर बनेगा 2200 के ऊपर ये किस तरीके से पोजिशनल बेसिस में होल्ड करता है। अगर इसके ऊपर होल्ड करा तो फिर हम लोग इसको होल्ड करके और रख सकते हैं, क्योंकि 2000 राउंड लेवल भी है और ये लो रिटेस्ट कर चुका है, डब्ल्यू पैटर्न भी बन चुका है। तो इसको लास्ट टाइम हम लोग वेट करते हैं, अगर ये सही नहीं आता 2000 के नीचे आता है तो पोर्टफोलियो से भी हम लोग निकाल देंगे, क्योंकि प्राइस अगर अच्छा है, स्टॉक अगर अच्छा है, प्राइस में भी वो रिफ्लेक्ट होना चाहिए। आने वाले टाइम में हम लोग को और बेटर प्राइस मिल जाएगा। अननेसेसरी एक स्टॉक को ड्रॉ डाउन होने के लिए वेट नहीं करना है, क्योंकि हम लोग उसको फिर से एंटर कर सकते हैं अगर वो मूव किया। अभी हम लोग वेट कर रहे थे ये ट्रेंड लाइन का ब्रेकआउट देगा, अगर ये ट्रेंड लाइन ब्रेकआउट देता है, डब्ल्यू पैटर्न बन चुका है, हम लोग इसको होल्ड कर सकते हैं। लेकिन इंट्राडे के अंदर 2100 के ऊपर ये क्लोज दे चुका है, 2105 या 07 के ऊपर हम लोग इसको परचेस कर सकते हैं। पाँच से छः रुपये का स्टॉप लॉस होना चाहिए, one is to two minimum हम लोग का टारगेट रहेगा। टेके में एक अच्छा प्राइस एक्शन बिल्ड कर रहा है, यहाँ पे हम लोग कंटिन्यूसली बाइंग के लिए इसको देख रहे हैं। एक अच्छा प्राइस एक्शन है, इसी लेवल के आसपास बहुत टाइम तक वेट कर चुका है। यहाँ से अगर ये मोमेंटम करता है, एक अच्छा मोमेंटम इसके अंदर आ सकता है, तो 1462 या 63 के ऊपर हम लोग इसको बाई कर सकते हैं। फोर टू फाइव रुपीज़ का स्टॉप लॉस होना चाहिए, one is to two minimum हम लोग का टारगेट होना चाहिए। एक अच्छे प्राइस एक्शन में दिख रहा है, यहाँ से अगर मोमेंटम करता है तो 1480 भी इंट्राडे के अंदर आ सकता है। आई होप ये सारे पॉइंट आप लोगों को समझ में आ रहे होंगे। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक एंड शेयर कमेंट्स। अभी के लिए इतना ही, थैंक यू.